हलो वियोज, वेलकम टो माई योट्यूब चैनल ग्रह सुनाली दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ अलोवेरा जेल के कुछ फायदे जो आपकी सुन्दरता की देखभाल बहुत अच्छे तरीके से करते हैं अलोवेरा में विटामेन, एंजाइम, मिनरल, शुगर, लिगनिन, सैपोनिंस, सैलिसिलिक एसिड और अमिनो एसिड आधी पाय जाते हैं जो आपके तवचा और बालों की देखभाल के बेहत फायदेमन होते हैं अलोवेरा एक नेच्रल प्रोड़क्ट होने के साथ साथ इससे होने वाले कई अनेकों फायदों के कारण अलोवेरा को आज कॉस्मेटोलोजी में बहुत बड़े एरिया में इस्तेमाल किया जाता है अलोवेरा में विटामिन A, बीटा कैरोटीन, विटामिन C और विटामिन E की प्रिचुर मात्रा होती हैं जो की एंटी ऑक्सडेंट का काम करते है पर तो आगे परने से पहले दोस्तों यदि आपने मेरे इसक्रह सुना ले यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि नएने अप्लोड के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें और सब्सक्राइबर बटन के बगल में लगे बेल आइकन पर प्रस जरूर कीजेगा और यह जानकारी पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक और मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि यह जानकारी आपको कैसी लगी आईए चलिए अब बात करते हैं अलोवरा जल के कुछ फायदों के बारे में सबसे पहला है ड्राइ स्किन के लिए किस प्रकार पाइदेमन है अलोवरा जल में हीलिंग और हाइडरेटिंग प्रापर्टेज होती है जिसके कारण यह ड्राइ स्किन को रिपेर करने के लिए बेहत कारगर माना जाता है अलोवरा पौधे की एक पती लेकर उसमें से जल निकाल लें और डारेक्ट ही इसे अपने स्किन पर लगाईए यह तवचा पर बने हुए ड्राइ पैचिस को हटाता है और आपके स्किन को हाइडरेट करता है इसके अलोवरा रात पर आपकी तवचा की देखभाल भी करता है रात को सोते वक्त अलोवरा जल अपना काम करता है यह रात पर आपके स्किन को प्रोटेक्ट करता है सोने से ठीक पहले ऐलोवेरा जल से अपने चहरे, गर्दन और हातों पर कुछ देर के लिए मसाज कीजिए और इसे रात भर लगा हुआ रहने दे ऐलोवेरा एक नॉन ओली प्रोड़क्ट है या हमारे स्किन की लेयर्स के अंदर जाकर इसे गहराई से मौचराईज करता है और उठने के बाद आप मुलायम और कुमल तो चापाएंगे ऐलोवेरा को आप आईबरो जल की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं महेंगे महेंगे प्रोड़क्ट को इस्तमाल किये बिना आप ऐलोवेरा की मदद से अपनी आईबरो को ग्लॉसी फ्लैट और कॉमल दिखा सकती हैं इसके लिए आपको बस एक बूंद ऐलोवेरा जल लेकर इसे अपनी आईबरो पर लगाना होगा इससे आपकी आईबरो बिलकुछ सेट हो जाएगी और अधिक ओयली भी नहीं दिखेगी एलोवेरा आपकी आईबरो को नैचरल ड्रोथ देने में भी बहुत मदद करता है एलोवेरा का इस्तमाल सन बन को भी ठीक करने के लिए किया जाता है एलोवेरा की नैचरल कूलिंग प्रपरटीज होती है जो गर्मियों में होने वाले सन बन को ठीक करने में हल्प करती है अगर धूप में बहार जाने की कारण आपको सन बन हो गया है तो थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेकर एफ्रेक्टेट एरिया पर लगाईए और थोड़ देर के लिए छोड़ दे एलोवेरा आपके स्किन को ठंड़क पहुचाता है साथ ही उसे सौफ्ट भी बनाता है सन बन के कारण लाल हो स्किन और रिशिस को ठीक करने के लिए भी एलोवेरा का इस्तवाल कर सकते हैं एलोवेरा जेल को आप हेर मोहिशराइजर के तोर पर भी इस्तवाल कर सकते हैं ये बालों के लिए बेहत सौमे तरीके से काम करता है साथ ही यह आसानी से साफ भी हो जाता है अगर आपके बाल ड्राइ और बेजान हो गए हैं तो आप aloe vera gel का इस्तंबाल कर सकती है aloe vera gel को अपने बालों पर डारेक्ट लगा ये और 30 मिनिट तक इसे लगा रहने दे और 30 मिनिट के बाद अपने बालों को सिंपल पाने से दो करके साफ कर ले और यही ऐलोवरा जल डेंडरुफ की प्राब्लम को भी दूर करता है ऐलोवरा जल की मदद से आप अपने स्किर्ड की तवचा को हाइडरेट कर सकते हैं जिससे रूसी होने की समस्या बहुत हद तक कम हो जाती है टीट्री ओल के साथ अलोवरा जल मिलाकर एक सिर्म तयार कर ले इस सिर्म को अपने स्केल्प पर लगाईए और 30 मिनिट तक इसे छोड़ दे डेंडर फटाने के साथ साथ यह सिर्म आपके बालों की ग्रोथ को भी बहुत तेजी से बढ़ाता है साथी हेर के स्केल्प पो मौस्टराइज करता है यह सभी तरह की हेर प्रबलम के लिए बेहत असरदार नुस्का है तो दोस्तों यह था मेरा आज का ग्रह सुनाने और उसका मुझे उमीद है यह जानकारी आपको पसंद आही होगी तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए ग्रह सुनाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस इंफर्मिशन को जाद से जाद से शेयर कीजिए ताकि और भी अधिक लोग इस जानकारी का फायदा उठा सके धन्यवाद